हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल cricket Expert में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Ashes टेस्ट सीरीज के पहले मुकाबले को, जो होना है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच Bisbrain Gaba के ऐतिहासिक मैदान पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोनों टीमों की playing 11 के बारे में। ऑस्ट्रेलियन टीम खासकर कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों चेंज करके नए कैप्टन और वाइस कैप्टन के साथ Ashes series में उतरने वाली है। इसके बाद Bisbrain Gaba का मैदान देखने वाले हैं, कैसा खेल सकती है पूरे मैच के दौरान। इसके अलावा दोनों टीमों की कंफर्म playing 11 के बत, को बताने के साथ साथ देखेंगे match preview, कौन सी टीम कहां पर बेहतर नजर आ रही है और कौन सी टीम ये मुकाबला जीत सकती है। इसके अलावा वीडियो के अंत में बनाएंगे एक बेहतरीन Dream11 टीम और कुछ स्पेशल टिप्स कि कौन से कंडीशन में आपको Dream11 में कौन से प्लेयर अप्लाई करने चाहिए। तो ये सारा कुछ बताएंगे इस वीडियो में। बेहद मनोरंजक होने के साथ साथ ये वीडियो बेहद नॉलेजेबल होने वाला है। वीडियो को कहीं भी स्किप किए बिना अंत तक जरूर बने रहिएगा। इससे पहले आपसे कहना चाहेंगे, चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल जरूर दबा लीजिए और वीडियो आपको पसंद आती हो तो लाइक जरूर कर लीजिए। साथ ही कमेंट करके ये भी बताइए कि कौन सी टीम इस मुकाबले को जीत सकती है। दोस्तों, आइए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले Bisbrain Gaba के पिच के साथ। दोस्तों, गाबा का ये वही ऐतिहासिक मैदान है जहां पर ऋषभ पंत की शानदार इनिंग की बदौलत भारत ने गाबा में जीत के साथ ही ऑस्ट्रेलिया में सीरीज में जीत दर्ज की थी। बात करें यहाँ की पिच की तो यहाँ पर बैलेंस विकेट है, हालांकि भरपूर मात्रा में घास दिखाई दे रही है जो तेज गेंदबाजों को खूब ज़्यादा फेवर करने वाली है। और पिच की बात करें तो यहाँ पर तेज गेंदबाजी की खूब अच्छी खासी फेवरेबल कंडीशन होने वाली है, चाहे वो सीम गेंदबाज हो या फिर बाउंसर गेंदबाज हो, सबके लिए अच्छा रिस्पांस होने वाला है। तो साथ ही बैटिंग भी ठीक ठाक यहाँ पर अप्लाई करने पर अच्छे स्कोर भी किए जा सकते हैं। कुल मिला के यहाँ पर हुए अब तक चौंसठ मुकाबलों में 25 बार पहले बैटिंग करते हुए, जबकि 25 बार दूसरे इनिंग में बैटिंग करते हुए टीमों को जीत हासिल हुई है। और पहले इनिंग का एवरेज स्कोर की हम बात करें तो ये 334 रन का है, दूसरे इनिंग में ये 317, तीसरे इनिंग में 240 और लास्ट इनिंग में यहाँ पर तो रन करना मुश्किल हो जा रहा है, एक रन बन रहे हैं बड़े मुश्किल से। दोस्तों, इस मैदान पर हाईएस्ट और टो, लोएस्ट टोटल <clears throat> दोनों ही Ashes series के दौरान ही ऑस्ट्रेलिया के नाम से है, जहां ऑस्ट्रेलियन टीम ने हाईएस्ट टोटल 645 रन किए थे Ashes series में ही इंग्लैंड के खिलाफ, तो वहीं लोएस्ट टोटल में भी इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया को मात्र अंठावन रनों पर ऑल आउट कर दी थी।
इसके बाद दोस्तों बात करें दोनों टीमों की playing 11 के बारे में, तो जहां इंग्लैंड टीम की ओर से यहां पर बेन स्टोक्स वापसी कर सकते हैं, जो काफ़ी लंबे समय से रेस्ट पर हैं अपने मेंटल फिटनेस के लिए, तो ये देखना दिलचस्प होगा कि अगर वापसी करते हैं तो कैसा परफॉर्मेंस कर पाते हैं। फिलहाल जो टीम दिखती नजर आ रही है तो इस टीम में हसीब हमीद के साथ Rory Burns, Zak Crawley, Joe Root, Jonny Bairstow, Ben Stokes, Jos Buttler, Chris Woakes, Mark Wood, Stuart Broad और जेम्स एंडरसन खेलते नजर आ सकते हैं। तो वहीं ऑस्ट्रेलिया टीम ने इस Ashes series के लिए उनके स्टार तेज गेंदबाज पैट कमिंस को कैप्टन नियुक्त किया है, जबकि वाइस कैप्टनसी की जिम्मेदारी तीन साल के बाद उनके स्टार बल्लेबाज स्टीवन स्मिथ के हाथों में दी गई है। तो टीम कुछ इस प्रकार नजर आ सकती है। इसमें David Warner, Usman Khawaja, Marnus Labuschagne, Steven Smith, Travis Head, Alex Carey, Jhye Richardson, Pat Cummins, Mitchell Starc, Nathan Lyon और जोश हेजलवुड खेलते नजर आ सकते हैं। दोस्तों प्लेयर टू प्लेयर मार्किंग अगर करें तो जहां ऑस्ट्रेलियन टीम में डेविड वार्नर की वापसी फॉर्म में काफ़ी अच्छा संकेत है, तो काफ़ी कुछ उनका batting lineup Marnus Labuschagne, Steven Smith के इर्द गिर्द घूमती नजर आ सकती है। उस्मान ख्वाजा और ट्रेविस हेड भी अहम मौक़ों पर शानदार परफॉर्मेंस करते आए हैं। तो वहीं ऑस्ट्रेलियन टीम की टेल में बहुत दमदार होती है। यहाँ पर हम बात कर लें चाहें झाइल रिचर्डसन की, पैट कमिंस की, Mitchell Starc, Nathan Lyon, Josh Hazlewood, ये सारे के सारे गेंदबाज ऐसे हैं कि अहम मौके पर कुछ शानदार रन जरूर कर सकते हैं और ऑस्ट्रेलियन टीम को कहीं भी किसी भी संकट से निकालने का मादा रखते हैं। देखना दिलचस्प होगा कि कैसा परफॉर्मेंस अपने घर पे करती है ऑस्ट्रेलियन टीम। तो वहीं हम बात करें इंग्लैंड टीम की, तो इंग्लैंड टीम के लिए कैप्टन जो रूट और जॉनी बेयरस्टो के इर्द गिर्द काफ़ी हद तक इनकी बैटिंग लाइनअप घूमने वाली है। हालांकि ओपनर हसीब हमीद और रोरी बर्न्स अनप्रेडिक्टेबल रहते हैं, कुछ भी नहीं कहा जा सकता कितनी देर तक बैटिंग करेंगे, बहुत बड़ा स्कोर भी कर सकते हैं और सस्ते में भी जा सकते हैं। और कमोबेश जैक क्रॉली का भी यही कंडीशन रहता है। मेन स्टार बैटिंग लाइनअप उनके जो रूट और जॉनी बेयरस्टो, और साथ में ही अगर बेन स्टोक्स वापसी करते हैं तो लंबे समय के बाद आ रहे हैं, कितना स्कोर कर पाएंगे कहना थोड़ा सा मुश्किल है, खासकर पहले टेस्ट मैच में। जोस बटलर का शानदार फॉर्म जरूर उनके लिए फ़ायदेमंद रहने वाला है। तो वहीं ऑलराउंडर क्रिस वोक्स से थोड़ी बहुत बैटिंग की उम्मीद कर सकती है। और ऑस्ट्रेलिया के विपरीत यहाँ पर इंग्लैंड की बॉलिंग उतनी ज़्यादा बैटिंग करने में सक्षम नहीं है। मार्क वुड हो, स्टार स्टुअर्ट ब्रॉड हो, जेम्स एंडरसन हो, उतना बैटिंग में दमखम अपना नहीं दिखा पाते हैं जितना कि ऑस्ट्रेलियन टेलेंडर। तो दोस्तों कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलियन टीम थोड़ा सा मजबूत जरूर दिख रही है, लेकिन बिल्कुल कांटे का टक्कर देने के लिए तैयार है इंग्लिश टीम। कहना बेहद मुश्किल होगा कि कौन सी टीम आगे निकलने वाली है। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन सी टीम यहाँ पर जीत सकती है।
इसके अलावा दोस्तों, अगर आप फैंटेसी क्रिकेट खेलते हैं तो फैंटेसी लीग के लिए हम जो टीम रिकमेंड करने वाले हैं, इसमें हम दो विकेट कीपर के साथ जाना चाहेंगे, एलेक्स कैरी और जॉनी बेयरस्टो के रूप में। तीन बैटिंग ऑर्डर में हम रखेंगे स्टीवन स्मिथ, डेविड वार्नर और जो रूट के रूप में, जबकि दो ऑलराउंडर ऑप्शन मार्नस लाबुसाने और क्रिस वोक्स के साथ जाना चाहेंगे। यहाँ Dream11 के क्रेडिट की इशू की वजह से बेन स्टोक्स को हम ड्रॉप कर रहे हैं, इस उम्मीद के साथ कि playing 11 का हिस्सा होंगे या नहीं कंफर्म नहीं है, और होते भी हैं तो लंबे समय के बाद हो सकता है उतना दमदार परफॉर्मेंस न कर पाएँ। इसके अलावा हम चार गेंदबाजी ऑप्शन के साथ जाना चाहेंगे। इसमें Jhye Richardson, Pat Cummins, Mark Wood और जेम्स एंडरसन हमारे मुख्य गेंदबाज होने वाले हैं। टीम का कैप्टन दोस्तों आप स्टीवन स्मिथ या जो रूट में से किसी एक को बना सकते हैं, जबकि वाइस कैप्टनसी क्रिस वोक्स या फिर पैट कमिंस या जाइल रिचर्डसन सभी बेहतरीन ऑप्शन होने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।